नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका लाइफ एंड न्यूज चैनल में। दोस्तों, अगर मौसम सर्दियों का हो तो गर्भवती महिलाओं को अपनी डाइट में भी कुछ ना कुछ बदलाव करने पड़ते हैं और अपना खास ख्याल रखने की बहुत ज्यादा आवश्यकता होती है। इस समय पे आपको खांसी जुकाम हो सकता है, कोई इन्फेक्शन हो सकता है या फिर आपकी स्किन ड्राई हो सकती है। तो दोस्तों, आपको अपनी आहार में ऐसी क्या चीज शामिल करना बहुत जरूरी है जिससे आपके शरीर को एक गर्माहट भी मिले और आपको सर्दियों में होने वाली कोई परेशानी ना हो। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैं आज आपको ये कुछ बातें समझाने वाला हूँ, आपको क्या-क्या चीजें खानी चाहिए इस समय पे जिससे आप और आपका शिशु दोनों एक अच्छी स्थिति में रहें, सर्दी के दौरान आप दोनों को ही ठंड ना लगे। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, कहीं पे भी स्किप ना करिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। दोस्तों ये बहुत ही अंडरस्टूड बात है कि आपको इस समय पे अपने आप को अच्छी तरीके से ढक के रखना है, एक्स्ट्रा आपको क्लोथिंग की आवश्यकता पड़ेगी, वुलन्स आपको पहन के रखने हैं, ठंडी हवाओं से बचने के लिए आपको जुराबे और स्कार्फ का सहारा लेना भी बहुत ज्यादा आवश्यक है। इसके अलावा दोस्तों जो सबसे बड़ी बात होती है वो ये होती है कि इस समय पे हमें प्यास बहुत कम लगती है। लेकिन दोस्तों आपको जैसे आपने अभी तक गर्मियों में सुनिश्चित किया है वैसे ही आपको सर्दियों में भी सुनिश्चित करना है कि आपको मिनिमम क्वांटिटी ऑफ वाटर पीना ही पीना है, जिससे कि आपके शरीर हाइड्रेटेड रहे। बस अब आपको थोड़ा सा चेंज ये करना पड़ेगा कि जहां अभी तक आप कभी-कभी ठंडा पानी भी पी लिया करती थी, उसकी जगह अब आपको गुनगुना पानी पीना है। दोस्तों वैसे तो गुनगुना पानी अगर आपने गर्मियों में भी पिया है तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन अब आपके लिए ये एक जरूरी चीज है कि अब आप गुनगुना पानी पिएं। तो दोस्तों सबसे पहली बात हो गई कि आपको जो है गुनगुना पानी का सेवन करना है। गुनगुने पानी पीने से दोस्तों काफी हद तक आपको सर्दी खाम में राहत भी मिलती है और अगर आप गुनगुना पानी पिएंगे तो इस तरीके के इन्फेक्शन भी आपको नहीं होंगे। नंबर सेकंड पे दोस्तों बात करते हैं दूध की। दूध पीना दोस्तों वैसे भी बहुत ज्यादा आवश्यक है। अब सर्दियां आ गई हैं तो आपको इसमें थोड़ा सा अगर आप एक चुटकी हल्दी डाल के पीते हैं तो दूध की जो प्रॉपर्टीज होती है वो बढ़ जाती है। जो हल्दी होती है वो antioxidant, antibiotic, anti fungal, antibacterial होती है और एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होती है। दोस्तों बहुत ही ज्यादा गुण भरे हुए हैं हल्दी के अंदर। अगर हम बात करते हैं तो अगर आप दूध में हल्दी डाल के पीते हैं तो बहुत ही अच्छा है आपके लिए इस समय पे, और इसके और इससे आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं। इससे आपके अगर शरीर में आपको कहीं पे दर्द है तो वो नहीं होगा और आपकी इम्यूनिटी यानी कि प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होगी। तो सुपर फूड का नाम दिया गया है हल्दी को, बिल्कुल अपने दूध में डाल के पिए। इसके लिए आपको एक चुटकी भर या दो चुटकी भर आप ले सकते हैं। हल्दी को दूध में उबालना है और जब ये दूध उबल जाए तो इसके बाद आपको इस दूध का सेवन करना है। ये हल्दी वाला दूध आप किसी भी समय पी सकते हैं, सुबह भी पी सकते हैं, शाम को भी पी सकते हैं। और रात में दोस्तों जैसे कि मैं और भी वीडियो में बताता हुआ आया हूँ कि आपको केसर वाले दूध का सेवन करना है। केसर वाले दूध से आपको बहुत ज्यादा सहायता मिलती है, बहुत सारी प्रेगनेंसी प्रॉब्लम इससे रिजॉल्व होती है। इसके ऊपर एक पर्टिकुलर वीडियो है जिसका लिंक ऊपर आई बटन में फ्लैश हो रहा है, जरूर देखिएगा। तो केसर वाला दूध भी बहुत फायदा करता है और आपके शरीर को गर्म रखने में भी बहुत सहायक होता है सर्दियों के दौरान। दोस्तों सर्दियों में केसर की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा देनी चाहिए, सब कुछ है इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को जरूर देखिएगा Saffron के ऊपर, केसर के ऊपर। इसमें बहुत कुछ बताया गया है कि कब आपको Saffron या फिर केसर वाला दूध पीना है, कब नहीं पीना है, कितनी क्वांटिटी लेनी है। तीसरी दोस्तों बात करते हैं, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आपके लिए फिश यानी कि मछली बहुत ही उत्तम है, एकदम प्रोटीन से लोडेड है ये। इसमें बहुत सारे आपको विटामिन मिलेंगे जो कि आपकी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं, आपको जो इन्फेक्शन होता है उनसे लड़ने में मदद करते हैं और आपको सर्दियों में होने वाले कॉमन कोल्ड या फिर कोई फीवर है या कोल्ड फ्लू है उससे बचाते हैं। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया चीज है, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो मछली जरूर खाइए। खास ख्याल रखिए कि उच्च मरकरी वाली मछली को आपको अवॉइड करना है, वो आपको प्रेगनेंसी के दौरान बिल्कुल भी नहीं खानी है। तो शरीर को गर्म रखने के लिए मछली भी बहुत ही अच्छा एक ऑप्शन है, इसके लिए भी आप जा सकते हैं अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं। फिर दोस्तों बात करते हैं ड्राई फ्रूट्स की। डेफिनेटली ड्राई फ्रूट्स तो आपकी डाइट में शामिल होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। प्रेगनेंसी के स्टार्ट से ही दोस्तों आपको ड्राई फ्रूट्स लेना बहुत ज्यादा आवश्यक है। आप एक मुट्ठी बादाम, एक मुट्ठी अखरोट रोज खाइए, इनको पानी में भिगो के खाइए, बादाम का छिलका उतार के खाइए। इस तरीके से आपको सेवन करना है। इसके ऊपर भी एक अलग से वीडियो है जो कि आप देख सकते हैं। लेकिन गर्मियों के दौरान तो आपको थोड़ा लिमिट में ये सब चीजें खानी है। इनकी मात्रा थोड़ी सी आपको बढ़ा देनी है सर्दियों के आते आते। इनको आप इनका पाउडर बना के आप दूध में भी सेवन कर सकते हैं। ये बहुत ज्यादा उत्तम है आपके लिए, आपके शरीर को बहुत अच्छी तरीके से ये ऊर्जा भी प्रदान करते हैं और गर्माहट देने का भी काम करते हैं। तो सर्दियों में बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप ड्राई फ्रूट्स का सेवन करें। इसमें आप काजू, किशमिश, बादाम, अखरोट ये सब ले सकते हैं। बहुत ही उत्तम चीज है, आपको ये प्रेगनेंसी में अपनी डाइट में शामिल करना ही चाहिए। पांचवी दोस्तों जो चीज है वो है गुड़ का सेवन। दोस्तों गुड़ सर्दियों में बहुत ही ज्यादा लाभदायक होता है। गुड़ वैसे भी अगर आप खाते हैं तो आपका जो पाचन शक्ति है वो अच्छी होती है, लेकिन अगर आप सर्दियों में खा रहे हैं तो इसके एडवांटेजेस और बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये आपके शरीर को एक ऊर्जा भी देता है, गर्माहट भी देता है। बहुत ही अच्छा आयरन कंटेंट आपको गुड़ से मिल जाता है। तो आपको जब भी कुछ मीठा खाने की क्रेविंग हो खाना खाने के बाद, तो थोड़ा सा आपको गुड़ की डली खा लेनी चाहिए, इससे आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। छठा दोस्तों, आपको इस समय पे अंडे का सेवन करना चाहिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो अंडे बहुत ही ज्यादा उपयोगी हैं आपके लिए। अंडे से आपको बहुत ही अच्छी मात्रा में प्रोटीन मिलता है जो कि आपके शिशु के विकास के लिए बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। शिशु का डेवलपमेंट अगर कम रह जाता है उस समय पे भी अगर आप अंडे का सेवन करते हैं तो डेवलपमेंट को आप एक सही लेवल पे लाने में बहुत ज्यादा सहायता कर सकते हैं। तो अंडे को दोस्तों आपको खाने से पहले ये सुनिश्चित जरूर करना है कि आप अंडे को सही से पका के खाएं। कच्चा अंडा बिल्कुल भी ना खाएं, हाफ बॉइल्ड एग बिल्कुल भी ना खाएं। आपको अंडे को या तो बॉइल्ड, प्रॉपरली बॉइल्ड करके खाना है, या तो फिर अगर आप ऑमलेट के रूप में से खाना पसंद करते हैं तो अच्छी तरीके से पका के खाना है। अध पका अंडा आपको बिल्कुल भी सेवन में नहीं लेना है। इसके अंदर बैक्टीरिया रह जाते हैं जो कि आपके लिए हानिकारक होते हैं। तो अंडा खाइए दोस्तों। और एक और बात, अगर आप ओवरवेट हैं तो अंडे का येलो भाग या, यानी कि पीला भाग जिसे यॉक बोलते हैं, उसको आप हटा के खाएं।
उसके अंदर फैट की मात्रा बहुत ज्यादा होती है। तो अगर आपको सही तरीके से अंडे का सेवन करना है तो उसका पीला भाग हटा के खाएं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप सर्दियों के मौसम में बेसन की कड़ी का सेवन करते हैं तो वो भी प्रेगनेंसी के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। दोस्तों, जो बेसन की कड़ी होती है वो दही और बेसन से बनती है। दही के अंदर महत्वपूर्ण न्यूट्रिएंट्स होते हैं जैसे कि कैल्शियम, पोटेशियम, प्रोटीन पाया जाता है और वहीं बेसन के अंदर आपको मिलेगा फोलेट, विटामिन्स, जो कि गर्भ में शिशु के विकास के लिए बहुत ही ज्यादा आवश्यक है, उसके दिमाग के विकास के लिए और उसके स्पाइनल कॉर्ड के डेवलपमेंट के लिए बहुत ही अच्छा है। बेसन की कड़ी से आपका जो ब्लड प्रेशर होता है वो भी कंट्रोल रहता है और इसके अंदर हेल्दी अनसैचुरेटेड फैट्स होने के कारण ये आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करने में मदद करता है। तो दोस्तों, जब आप बेसन की कड़ी बना रहे हो तो इसके अंदर आप मेथी दाना का प्रयोग जरूर करें, इससे आपके डाइजेशन में भी आपको हेल्प मिलेगी और ओवरऑल जो होती है बेसन की कड़ी से आपको फोलेट, विटामिन, कैल्शियम, प्रोटीन ये सब तो मिलते ही मिलते हैं, लेकिन क्योंकि बेसन की जो कड़ी होती है उसकी तासीर अपने आप में गर्म होती है तो ये सर्दियों के मौसम में आपके शरीर को एक प्राकृतिक गर्माहट देगी, जिससे आपको ठंड भी कम लगेगी और डेफिनेटली बच्चे के विकास के लिए तो ये बहुत ही सहायक है। तो दोस्तों, बेसन की कड़ी का सेवन भी आप प्रेगनेंसी के दौरान सर्दियों में अवश्य करें, ये बहुत ही लाभदायक है। आपको इस बात का लेकिन इंश्योर करना है कि जो दही आप यूज कर रहे हैं वो बहुत ज्यादा खट्टी ना हो और डेफिनेटली कड़ी भी आपको बहुत अधिक मात्रा में नहीं खानी है। मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपको जो है दो छोटे कटोरे आप कड़ी का सेवन कर सकते हैं, तो ये बहुत ही आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों, लिस्ट में मेरे पास अंतिम जो है वो है चौलाई के लड्डू या फिर जिसे हम बोलते हैं राजगिरा के लड्डू, इसको इंग्लिश में बोलते हैं एबरेंथस। तो दोस्तों, बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है, बहुत ही ज्यादा उपयोगी है सर्दी के दौरान चौलाई से बने हुए लड्डू खाना। और अगर आप घर में चौलाई के लड्डू बना रहे हैं तो दोस्तों इसमें चीनी की जगह गुड़ का अगर आप उपयोग करते हैं तो इसकी जो है उपयोगिता और इसका जो है लाभ और बढ़कर आपको मिलेगा प्रेगनेंसी के दौरान। चौलाई दोस्तों एक कैल्शियम रिच फूड है और इसमें आपको फाइबर काफी अच्छी मात्रा में मिल जाता है, प्रोटीन इसके अंदर भरा पड़ा हुआ है। तो तीनों ही चीजें जो कि आपको गर्भावस्था में बहुत ज्यादा जरूरी होती है खाना, प्रोटीन, कैल्शियम और फाइबर आपको चौलाई के अंदर मिलेगा। तो आप अगर चौलाई के लड्डू जो कि गुड़ में बने होते हैं उनका अगर आप सेवन करते हैं तो ये एक सुपर फूड है, आपके शरीर को गर्म भी रखेगा, कॉन्स्टिपेशन जैसी समस्या आपको नहीं होगी और आपको जो बच्चे के लिए ग्रोथ के लिए प्रोटीन और कैल्शियम की आवश्यकता है वो भी आपको भरपूर मात्रा में मिलेगी। और दोस्तों, सिर्फ यही नहीं, चौलाई को आप सब्जी के रूप में भी सेवन कर सकते हैं। सब्जी के रूप में ये हरे पत्ते या फिर कुछ लाल रंग में लिए हुए इसकी सब्जी आती है, इसको अगर आप हैं तो आपको अनेकों बेनिफिट्स मिलेंगे। आपको प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन तो मिलेगा ही मिलेगा, आपको बहुत ही अच्छी मात्रा में फाइबर मिलेगा। तो दोनों ही रूप में आप इसको सेवन करते हैं तो आप, आपके लिए फायदेमंद है। लेकिन अगर आप चौलाई के और गुड़ के बने हुए लड्डू खाते हैं तो सुपर फूड कहलाता है ये और आपके शरीर को गर्म रखने में बहुत ही सहायक होता है और अनेकों जो कॉमन प्रॉब्लम्स होती हैं सर्दी के दौरान उनसे भी आपको लड़ने के लिए शक्ति प्रदान करता है। तो दोस्तों, ये थी पूरी वीडियो सर्दी के दौरान जो चीजें आपको अपने डाइट में शामिल करनी है जिससे आपको सर्दियों में इतनी सर्दी नहीं लगेगी और आपको जो कॉमन प्रॉब्लम्स हैं सर्दियों की, सर्दी, जुकाम, खांसी, इन्फेक्शंस, ये सब भी नहीं होंगे। और दोस्तों डेफिनेटली दोस्तों बच्चे के लिए भी ये बहुत उपयोगी है, उसके विकास के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी है। बस आपको दोस्तों खास ख्याल इस चीज का रखना है कि आपको कोई भी चीज प्रेगनेंसी के दौरान बहुत अधिक मात्रा में नहीं सेवन करनी है, चाहे वो दूध ही क्यों ना हो, चाहे वो गुड़ ही क्यों ना हो, मछली, फिश, एग या फिर चौराई के लड्डू, इनको आपको एक सीमित मात्रा में ही सेवन में लेना है। अत्यधिक किसी भी चीज का गर्भावस्था के दौरान या वैसे भी सही नहीं होता है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक बटन अवश्य प्रेस करें। लाइफ एंड यू में वीडियो देख रहे हैं पहली बार या किसी भी कारणवश अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, तो वीडियो के नीचे लाल रंग में लिखा हुआ सब्सक्राइब का बटन अवश्य दबाएं और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस एकदम सही समय में मिल सके जैसे ही यूट्यूब पे हमारी कोई नई वीडियो पब्लिश होती है। तो चलिए दोस्तों बने रहिए हमारे चैनल के साथ, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।